हेलो नमस्कार दोस्तों, lucent rajasthan gk के स्पेशल video में आपका welcome है। तो यहाँ पर डिस्कस किए जाएंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कर दीजिए। तो आज का पहला क्वेश्चन है, जोधपुर की स्थापना कब की गई थी? तो ये चौदह सौ उनसठ ईस्वी में की गई थी जोधपुर की स्थापना। और किसके द्वारा की गई थी? तो राव जोधा के द्वारा की गई थी। और किस पहाड़ी पर की गई थी? तो चिड़ियाटूक पहाड़ी पर इसकी स्थापना की गई थी। इस कारण से इसे मयूर की आकृति होने का कारण मयूर ध्वजगढ़ भी कहते हैं जोधपुर के दुर्ग को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट दुर्ग है, इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो स्थापना आपको याद रखनी है चौदह सौ उनसठ में राव जोधा के द्वारा, और इसे मयूर ध्वजगढ़ भी कहते हैं। प्रश्न है, सहकारी क्षेत्र में संचालित बर्फ का कारखाना कहाँ स्थित है? तो ये जयपुर शहर में स्थित है, सहकारी क्षेत्र में संचालित बर्फ का कारखाना। अगला प्रश्न है, एशिया की सबसे बड़ी फील्ड फायरिंग रेंज कहाँ स्थित है? तो ये आपके कहाँ स्थित है? चांदन फील्ड फायरिंग रेंज है जो कि आपके जैसलमेर में स्थित है। अगला प्रश्न है, तस्तरीनुमा बेसिन में बसा हुआ शहर है? तो ये आपका उदयपुर शहर है जो कि तस्तरीनुमा बेसिन में बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, बालू का पत्थर कटक पर स्थित शहर है? तो ये बूंदी शहर है जो कि बालू का पत्थर कटक पर स्थित है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किस शहर को नौ निधियों के आधार पर नौ चौकड़ियों में विभाजित किया गया है? तो ये जयपुर शहर को नौ चौकड़ियों के रूप में विभाजित किया गया है और इसकी स्थापना 18 नवंबर 1727 ईस्वी में जयपुर के राजा सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, जयपुर को पिंक सिटी का नाम किस पुस्तक में दिया गया था? तो the royal town of India पुस्तक में पिंक सिटी नाम दिया गया था जयपुर को। अगला प्रश्न है, बीकानेर के पहले शासक जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार करे वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? तो राव कल्याणमल ने अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह किया था जहांगीर के साथ और मुगलों की अधीनता स्वीकार की थी। अगला प्रश्न है, ट्रेवल इन वेस्टर्न इंडिया नामक ग्रंथ का संबंध किससे है? तो ये कर्नल जेम्स टॉड से संबंधित किताब है जो कि टॉड ने लिखी है, ट्रेवल इन वेस्टर्न इंडिया। अगला प्रश्न है, प्रताप की सेना का पठान सेना नायक था? तो ये हकीम खां सूर पठान था जो कि पठान सेना नायक था।
अगला प्रश्न है, चंवरी कर था तो ये पुत्री की विवाह पर जो कर दिया जाता था उसे चंवरी कर कहते हैं। अगला प्रश्न है, राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? तो बयाना के युद्ध में हराया था, जिसमें बाबर की तरफ से उसका सेनापति मेदिनी राय लड़ा था और इसको हराया था सांगा ने। अगला प्रश्न है, सबसे बड़ा न्यूक्लियर पार्क कौन सा है? तो रावतभाटा, जो कि चित्तौड़गढ़ जिले में है, ये सबसे बड़ा न्यूक्लियर पार्क है। अगला प्रश्न है, ट्रेंच कमीशन संबंधित है तो ये आपके बेगू किसान आंदोलन से संबंधित है ट्रेंच कमीशन। अगला प्रश्न है, मेवाड़ के महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? तो खातौली के युद्ध में परास्त किया था सांगा ने इब्राहिम लोदी को। अगला प्रश्न है, मेवाड़ के किस महाराणा ने संगीत पर ग्रंथ लिखा है? तो महाराणा कुंभा ने लिखा है संगीत पर ग्रंथ, जिसके कितने भाग है? इसके पांच भाग है। अगला प्रश्न है, किस चौहान शासक ने राय पिथौरा की उपाधि धारण की है? तो ये पृथ्वीराज चौहान ने धारण की है राय पिथौरा की उपाधि। अगला प्रश्न है, मानमोरी शिलालेख का संबंध किस जिले से है? तो ये आपके चित्तौड़गढ़ जिले से संबंधित है मानमोरी शिलालेख। अगला प्रश्न है, किस शिलालेख में भीलों के सामाजिक जीवन पर प्रकाश डाला गया है? तो ये श्रृंगी ऋषि के शिलालेख में प्रकाश डाला गया है भीलों के सामाजिक जीवन पर। अगला प्रश्न है, गदिया सिक्के का प्रचलन किस राज्य में था? तो ये आपके जोधपुर राज्य में प्रचलन था गदिया सिक्के का। अगला प्रश्न है, मेवाड़ के किस शासक का नाम है कालभोज था? तो ये बप्पा रावल जो शासक था इसका नाम है कालभोज था। अगला प्रश्न है, खातौली का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच हुआ था, जिसमें सांगा विजय हुआ था। अगला प्रश्न है, ताम्रवती नगरी के नाम से प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल है? तो ये आपका आहड़ पुरातात्विक स्थल है, जिसे ताम्रवती नगरी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, जियान सागर झील कहाँ पर स्थित है? तो ये सज्जनगढ़ अभ्यारण्य जो कि उदयपुर में स्थित है, यहाँ पर स्थित है जियान सागर झील।
प्रश्न है, मुगल काल में नील उत्पादन का सबसे प्रसिद्ध क्षेत्र था, तो ये बयाना था नील उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र। अगला प्रश्न है, कवि राजा श्यामलदास को केसर ए हिंद की उपाधि से किसने सम्मानित किया था? तो ये ब्रिटिश सरकार के द्वारा सम्मानित किया गया था श्यामलदास को केसर ए हिंद की उपाधि से। अगला प्रश्न है, राजस्थान का एकमात्र पुरातात्विक स्थल जहां से सूती वस्त्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो ये बैराट स्थान से सूती वस्त्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा में जन विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? तो ये जयदयाल और मेहराब खान ने किया था जन विद्रोहियों का नेतृत्व अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किस नदी के किनारे सवाई भोज द्वारा निर्मित मंदिर स्थित है? तो ये खारी नदी के किनारे स्थित है सवाई भोज द्वारा निर्मित मंदिर। अगला प्रश्न है, मारवाड़ में किसके शासनकाल में खेजड़ली की घटना हुई थी? तो यहाँ के राजा थे अभय सिंह, जिसने अपने सेनापति को भेजकर खेजड़ली गांव में 1730 में पेड़ों की कटाई के निर्देश दिए थे। तब यहाँ पर जो अमृता देवी है उसके नेतृत्व में लोग पेड़ों से चिपक गए थे और तीन सौ तिरसठ लोगों ने यहाँ पर अपना बलिदान दिया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अरावली का उच्चतम शिखर है? तो ये कुंभलगढ़ है, जो कि अरावली का उच्चतम शिखर है। अगला प्रश्न है, प्यालेनुमा आकार का जिला है, तो सीकर जिला है, जो कि प्यालेनुमा आकार का है। अगला प्रश्न है, भारत के तीसरे सबसे बड़े थल सेना की कमान जयपुर में स्थित है, तो ये दक्षिण पश्चिमी सीमा की कमान स्थित है जयपुर में। अगला प्रश्न है, पाकिस्तानी टैंकों का कब्रगाह है, तो ये लोंगेवाला जैसलमेर है, जो कि पाकिस्तानी टैंकों का कब्रगाह है।